जब तक मैंगो का सीज़न चल रहा है तो क्यों ना हमें मैंगो से कुछ ना कुछ रेसिपीज़ ट्राई करते रहनी चाहिए। तो आज मैं बनाने वाली हूँ एकदम थिक, एकदम क्रीमी ये यमी मैंगो श्रीखंड की रेसिपी। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं, मगर वीडियो शुरू करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मैंगो श्रीखंड बनाने के लिए मैंने यहाँ पे ये एक आम लिया है, इसका हम प्योरे बना के तैयार कर लेते हैं। और इसके लिए अब हमें Hung Curd की ज़रूरत है। तो Hung Curd बनाने के लिए मैंने यहाँ पे एक बोल के ऊपर ये स्ट्रेनर रखा है, इसके ऊपर हम एक मसलिन क्लोथ रखेंगे और मैंने इसके ऊपर ये दही डाल दिया है। ये 400 ग्राम के आसपास दही है। अगर आपके पास इस तरह का मसलिन क्लोथ नहीं है तो आप कोई भी कॉटन का पतला कपड़ा भी यूज़ कर सकते हैं। अब हम इसको हल्के हाथ से प्रेस करेंगे क्योंकि हमें इसका सारा पानी रिलीज़ करना है। आप इसको बहुत तेज़ से प्रेस मत कर दीजिएगा वरना ये दही कपड़े से बाहर आ जाएगा। तो इसका सारा पानी निकलने के बाद हम इसके ऊपर कोई भी भारी चीज़ रख के इसको छः से सात घंटे के लिए ऐसे ही छोड़ देंगे तो इसमें जितना भी एक्सेस वाटर है वो सारा निकल जाएगा। तो ये देखिए छः से सात घंटे बाद हमारा Hung Curd बनके तैयार है। ये एकदम पनीर के जैसा बन गया है, आप देख सकते हैं। तो अब मैं इसको एक बोल में ट्रांसफ़र कर लेती हूँ और हमें इसको अच्छे से विस्क करना है। हमें इसको तब तक विस्क करना है जब तक इसका टेक्सचर ये थोड़ा सा फ्लफ़ी और क्रीमी नहीं हो जाता। तो ये देखिए इसको विस्क करते हुए हमें तीन से चार मिनट हो चुके हैं। अब आप इसका टेक्सचर देख सकते हैं, ये एकदम क्रीमी है, एकदम फ्लफ़ी हो चुका है। ये देखिए, आप इसको विस्क करने के लिए हैंड विस्कर या इलेक्ट्रिक विस्कर का भी यूज़ कर सकते हैं। मैं इसको स्पून से ही इस तरह से विस्क कर रही हूँ। अब हम यहाँ पे Sugar ऐड करेंगे। तो मैंने यहाँ पे दो बड़े टेबल स्पून Sugar इसमें ऐड करी है। आप Sugar अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग इसमें एडजस्ट करिएगा। अब हम इसमें दो टेबल स्पून यहाँ पे ये मैंगो प्यूरे ऐड करेंगे। हम एक साथ सारा मैंगो प्यूरे ऐड नहीं करेंगे अभी, और इसको हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए, और अब बचा हुआ दो टेबल स्पून मैंगो प्यूरे हम इसमें और ऐड करेंगे, क्योंकि एक साथ हम इसमें अगर मैंगो प्यूरे ऐड कर देंगे ना तो इसको ज़्यादा मिक्स विस्क करेंगे ना तो ये कर्ड हमारा थोड़ा सा पतला हो सकता है। तो इसको हमें हल्के हाथ से ही विस्क करना है। ये आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर एकदम क्रीमी है, एकदम फ्लफ़ी है, एकदम शाइनी है ये। ये देखिए, मैं आपको स्पून उल्टा करके भी दिखाती हूँ, ये स्पून से एकदम बाहर नहीं आएगा। ये खाने में बहुत ही यमी लगता है, बहुत ही डिलीशियस लगता है। थोड़े से हम इसमें मैंगो चंक्स ऐड कर देते हैं। अगर आप इस तरह से इसमें मैंगो चंक्स ऐड करेंगे ना तो इसका टेस्ट और भी बढ़ जाता है। जब आप इसको खाएंगे ना तो ये मैंगो के छोटे छोटे पीसेस जब मुंह में आते हैं ना तो खाने में ये और भी मज़ेदार लगता है। अब हम इसको सर्व कर लेते हैं। तो मैंने इसको यहाँ पे एक बोल में ट्रांसफ़र कर दिया है। थोड़े से हम इसके ऊपर ये मैंगो चंक्स से इसको इस तरह से गार्निश करेंगे। थोड़े से हम पिस्ता से इसको गार्निश करेंगे। आप कोई भी ड्राई फ्रूट से इसको गार्निश कर सकते हैं अपनी पसंद के।
तो ये आप देख सकते हैं हमारा एकदम थिक, एकदम क्रीमी, डिलीशियस मैंगो श्रीखंड बनके तैयार है। आप एक बार इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई कीजिएगा और फिर मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको मेरी आज की ये रेसिपी कैसी लगी। आप देख सकते हैं इसका टेक्सचर, ये बहुत ही यमी लगता है खाने में। तो अगर आपको मेरी आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching.